प्याज के दाम एक बार फिर से बढ़ने लगे हैं। पिछले हफ्ते प्याज के दाम कम हुए थे, लेकिन एक बार फिर से इसमें बढ़ोतरी देखी जा रही है। प्याज के थोक मूल्य में 10 रुपये प्रति किलोग्राम और खुदरा भाव में करीब 20 रुपये की बढ़ोतरी दर्ज हुई। आजादपुर सब्जी मंडी में सोमवार को प्याज की कीमत 40 से 45 रुपए प्रति किलो बिक रही थी और इसी के साथ ही बाजार में प्याज की कीमत 70 रुपए प्रति किलो पहुंच गई। महाराष्ट्र में हो रही बारिश को प्याज के दाम वृद्धि का कारण बताया जा रहा है। प्याज के थोक विक्रेता आने वाले दिनों में प्याज के दाम और बढ़ने की संभावना जता रहे हैं। आजादपुर मंडी के प्याज व्यापारियों का कहना है कि महाराष्ट्र में पिछले कुछ समय से बारिश हो रही है और रास्ते बाधित हैं। इसका आवक पर असर पड़ रहा है। मंडी में प्याज की आवक का एक बड़ा हिस्सा नासिक से आता है। वेजिटेबल ट्रेडर्स एसोसिएशन के पदाधिकारियों का कहना है कि नई फसल आने तक प्याज के दामों में और बढ़ोतरी हो सकती है। वहीं प्याज व्यापारियों का कहना है कि प्याज के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इस समय खेतों में प्याज तो नहीं है, जिन लोगों ने प्याज स्टॉक कर रखा है उनके कारण ही दाम बढ़ रहे हैं। वहीं प्याज के दाम बढ़ने की टेंशन के बीच राहत की खबर भी है। टमाटर आलू के अलावा कई हरी सब्जियों के भाव नीचे आ गए हैं। आजादपुर मंडी में टमाटर के थोक दाम 10 प्रतिशत घटकर 28 से 32 रुपये प्रति किलो हो गए। इस कारण खुदरा बाजार में ये 60 से 70 किलो बिक रहे हैं। आप ये चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बाकी की खबरों के लिए देखते रहिए Khabarwala24 न्यूज़।